बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय, श्री सतगुरु महाराज की जय, श्री बाबा दयाराम साहेब आपकी सदा ही जय, श्री महाराज ज्वारदास साहिब आपकी सदा ही जय। परम श्रद्धेय आत्म संबंधी श्री राजी महाराज के लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, आप सभी उपस्थित हो रहे हैं। श्री राजेंद्र जी भावसार यूएसए, हमारी शेफाली जी प्रणामी जयपुर से, हमारे सुनील जी अंशु जी प्रणामी जयपुर से, हमारी आशा जी मदान गुड़गांव से, मीनाक्षी जी प्रणामी सहारनपुर से, ममता जी भगत जयपुर से, और हमारे रेणु मेहता जी, रजनी भगत जी, लाडले सुंदर साथ जी, आप सभी उपस्थित हो रहे हैं। आइए धामधनी जी के श्री चरणों में वंदना करते हुए वाणी चर्चा प्रारंभ करते हैं। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री वंदो सती गुरु चरण को करूं सो प्रेम प्रणाम। आशो भरण मंगल करन धनी श्री देवचंद्र जी ना। श्री प्राणनाथ निज मूल पति श्री मेहराज सुना। श्री तेज कुंवर श्यामा जुगल को पल पल करूं प्रणाम, पल पल करूं प्रणाम। श्री प्राणनाथ तुम सत्य हो, तुमसे चलत जहाज, मैं आधीन करनी नहीं बाहें ग्रहे की लाज। जारे धनी धनवट करें, त्यारे बल बैरी ना हरे। वली गया काम सराड़े चढ़े, मन चितव्या कारज सरे, मन चितव्या कारज सरे।
बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, आइए अपने सुरता को श्री धाम धनी जी के श्री चरणों में जोड़ते हुए श्री पांच पद्मावतीपुरी धाम, श्री बंगला जी दरबार में श्री साहिब जी के सानिध्य में बैठ के, उनकी कृपा की छत्र छाया में बैठ के हम वाणी चर्चा का आनंद लेते हैं। आइए लाडले सुंदर साथ जी, एक अपना भाव रखते हैं, मेरे साथ मिलके सभी गाना, बहुत आनंद आएगा। साए में तुम्हारे है, साए में तुम्हारे है, निस्बत ये हमारी है, साए में तुम्हारे है, निस्बत ये हमारी है, कुर्बान दिलो जानम, कुर्बान दिलो जानम, क्या शान तुम्हारी है, साए में तुम्हारे है, निस्बत ये हमारी है। क्या पेश करे तुमको, क्या चीज हमारी है, क्या पेश करे तुमको, क्या चीज हमारी है, ये दिल भी तुम्हारा है, ये जान भी तुम्हारी है, साए में तुम्हारे है, निस्बत ये हमारी है। लाडले सुंदर साथ जी, हम धाम धनी की छत्र छाया में बैठे हैं। साये का मतलब होता है धनी जी की छत्र छाया में है, क्योंकि हमारी निस्बत है धाम धनी जी के साथ, है ना सुंदर साथ जी। तो लाडले सुंदर साथ जी आइए, कल हम सुन रहे थे अब समय आया रहने का, रूफैल को चाहे, जो होवे असल अरश की, सो फैले हाल दिखाए, सो फैले हाल दिखाए। कहनी कई सब रात में, आया फैल हाल का रोज। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। श्री धामधनी जी के अत्यंत लाडले एवं प्यारे सुंदर साथ जी, महान बुद्धि के सागर, आप महामती, अक्षरातीत, धाम दुल्हा श्री इंद्रावती जी के स्वरूप में वर्णन कर रहे हैं कि कहनी कही सब रात में आया फैल हाल का रोज। लाडले सुंदर साथ जी, कहनी कही सब रात में, कहते हवसा के पहले जो मैं बातें करती थी, श्री इंद्रावती जी कहती हैं, वे सब अज्ञान की रात्रि की थी। श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं कि जब हवसा से पहले मैं जितनी भी बातें करती थी ना, जो कुछ भी कहती थी, तब मेरे अंदर अज्ञानता की रात्रि थी। क्योंकि साक्षात्कार कहाँ होता है? हवसा के अंदर। साक्षात धाम के धनी मिलते हैं, है ना? और श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं, आया फैल हाल का रोज। कहते अब ज्ञान का प्रकाश लेकर प्यार उत्पन्न करने का समय आ गया है। ज्ञान का प्रकाश लेकर, जैसे हम लाडले सुंदर साथ जी ये तारतम वाणी को पढ़ रहे हैं, ये तारतम वाणी की चर्चा सुन रहे हैं, तो ये तारतम वाणी की चर्चा क्या है? हमारे लिए लाइट है, प्रकाश है। ये वाणी चर्चा हमारे हृदय के अंदर नूर भरती है, धनी जी का तेज भरती है, धनी का प्रकाश हमारे हृदय के अंदर आ जाता है। तो श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं कि अब ज्ञान का प्रकाश लेकर लाडले सुंदर साथ जी प्रेम उत्पन्न करने का समय आ गया है। अब हमारे अंदर क्या होना चाहिए? धनी जी के लिए प्रेम, सुंदर साथ के लिए प्रेम हमें हृदय से प्रकट करना है, है ना? हक अर्श नजर में लेके उड़ाए दियो दुनी बोझ। कहते तू धाम धनी को और परम धाम को अपनी दृष्टि में रख करना, ये काम क्रोध मोह लोभ अहंकार का बोझ उड़ा दे, खत्म कर दे।
अपने अंदर से विकारों को खत्म कर दे। हक अरश नज़र में लेके। श्री राजी महाराज को और अखंड श्री परम धाम को अपनी नज़रों में रखते हुए और उड़ाए दे दुनी बोझ। ये दुनिया का बोझ ही है काम और क्रोध। धनी कहते इसको उड़ा दे, इसको खत्म कर दे, है ना? जो हक के कहलाया सो कहा, इत मैं बीच कहूँ नाही। श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती हैं कि श्री धाम धनी जी ने जैसा कहलवाया वैसा कहा। सारी अठारह हज़ार सात सौ अट्ठावन वाणी श्री इंद्रावती जी कहती हैं, कहत कहलावत हुक्मे, करत करावत खसम। ये कहने वाले, ये करवाने वाला भी श्री राजी महाराज का हुक्म है। तो कह रही है, जो हक के कहलाया सो कया। मेरे से धामधनी ने जैसा कहलवाया, मैं तो वैसा ही कह रही हूँ, है ना? इत मैं बिच कहूँ ना है इसमें किसी प्रकार की मैं का अभिमान नहीं है। लाडले सुंदर साथ जी, जब हमारी आत्मा जागृत हो जाती है ना तो हमें अंदर से पता लगने लग जाता है। क्या? कि अब मेरे अंदर मैं खुद ही अहंकार सपने में भी नहीं आ सकता। क्यों? क्योंकि इस तारतम वाणी ने, इस दिव्य नूर ने मेरे हृदय के अंदर, मेरे रोम रोम के अंदर ये भर दिया है कि जो कुछ कर रहे हैं ना, सब धाम के धनी कर रहे हैं। जो कुछ करवा रहे हैं, सब श्री राजी महाराज करवा रहे हैं। श्री इंद्रावती जी की आत्म हम सुंदर साथ को भी समझा रही हैं कि जैसे मैं कह रही हूँ ना, ऐसे मेरे पीछे पीछे आप भी ऐसे ही कहना शुरू करो, आत्मा जागृत हो जाएगी, है ना सुंदर साथ जी? तो कह रही है, जो हक के कहलाया सो कहा, इत मैं बीच कहूँ नाए। कहती ये तो मैं क्यों अहंकार लूँ? श्री इंद्रावती जी कहती है इस वाणी का कि ये वाणी मेरे को उतरी। ये वाणी के अंदर तो भाई जो कुछ धामधनी कहला रहे हैं, मैं वो ही कह रही हूँ। तो मेरी मैं का अभिमान मेरे अंदर रंचक मात्र भी नहीं है। कौन कह रही है? श्री इंद्रावती जी की आत्म कह रही है। हम भी किसी को चर्चनी सिखाएँ, किसी को चर्चा सुनाएँ, है ना? किसी को भी तक सुनाएँ, है ना? चाहे धाम धनी की, श्री राज्य की पहचान कराएँ।
तो शिरजी साहब जी कहते हैं, कोई पहुंचाओ धनी के चरणों तो भी ना लेना गुमान। किसी का हाथ पकड़ के धाम धनी जी के चरणों में पहुंचा दो, तब भी धनी जी कहते हैं, अहंकार नहीं करना, अभिमान नहीं करना लाडले सुंदर साथ जी, कि मैंने इस आत्मा को जागृत किया, है ना, इस आत्मा को कहाँ पहचान थी, ये तो मैंने वाणी चर्चा सुना सुना के मैंने परम धाम सिखाया है, मैंने इनको चलना सिखाया है। धनी जी ने कहा, पहुंचाओ धनी के चरणे तो भी ना लेना गुमान। धनी के चरणों तक किसी को पहुंचा दो ना, तब भी अहंकार नहीं करना। क्योंकि यही श्री इंद्रावती जी की आत्मा हमें शिक्षा दे रही है, यही बता रही है कि जो हक के कहलाया सो कहा, इत मैं बिच कहूँ ना जो धनी कहलाते जा रहे हैं, हम वो ही कह रहे हैं, है ना? और यहाँ मेरी मैं कहीं नहीं है। फैल हाल सब हक के, कहते मन की स्थिति है और चाहे आचरण है, सब धनी द्वारा दिए जाने के अनुसार होता जा रहा है। जैसे मन की स्थिति राज्य बनाते हैं ना, ये मन की स्थिति धनी की कृपा से बनती है। और जैसा आचरण धनी बनाते जा रही हैं, जैसा व्यवहार धनी बनाते जा रहे हैं, वैसा ही बनता जा रहा है। तो श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती है, यहाँ अपना कुछ भी नहीं है, फैल हाल सब हक के, चाहे वो आचरण हो, चाहे वो रहनी हो, है ना, ये सब धनी की कृपा से हो रहा है। हक के सक मेटी दिल माहे, तारतम ज्ञान द्वारा मेरे मन के सारे संशय मिट गए हैं, है ना, सब संशय को धनी मिटा दिया, है ना। इलम दिया हक के अपना और दई असल अकल। धनी जी ने अपना तारतम ज्ञान देकर मेरे अंदर परम धाम की सारी जानकारी दे दी। असल अकल क्या है? श्री राजी महाराज के बारे में पूरा पता लग गया, परम धाम की पूरी जानकारी हो गई, तो कहते असल वाली अकल आ गई है, क्योंकि स्वप्न बुद्धि के द्वारा संसार की सारी जानकारी हृदय में आती है। और जब हमारे हृदय में नूर बुद्धि और निज बुद्धि प्रवेश करती है ना सुंदर साथ जी, तब हमें धनी जी के अंदर कैसे आठों सागर लहरा रहे हैं, कैसे धनी मार्फत के स्वरूप हैं, कैसा हमारा अखंड श्री परम धाम है, है ना, ये सारी जानकारियां हमें किसके द्वारा मिली? धनी जब निज बुद्ध देते हैं, निजबुध आवे आज्ञाएँ, तोलो ना छूटे मोह, आत्म तो अंधेर में। शिरजी साहिब जी फरमाते हैं, निजबुध आवे आज्ञाएँ। ये निजबुध भी धनी के हुक्म से मिलती है। और निजबुध जब हृदय में आती है ना, लाडले सुंदर साथ जी तो परम धाम के 25 पक्ष हृदय में आ जाते हैं। <clears throat> ये अठारह हज़ार सात सौ अठावन वाणी है ना, ये जागृत बुद्धि का ज्ञान है। ये हमारी आत्मा को जागृत करने के लिए धनी जी ये बुद्धि लेके आए हैं। हम पढ़ते हैं ना मंगलाचरण में, <clears throat> एते दिन त्रिलोक में होती बुध सुपन्न, सो बुध जी बुध जागृत ले, प्रगटे पुरी नवतन। इतने समय तक संसार के अंदर स्वपन बुद्धि का ज्ञान था। सारे शास्त्र चौदह तबक ब्रह्मांड निराकार से पार नहीं जा रहे थे। तो जब ये ब्रह्मवाणी आई, इस ब्रह्मवाणी ने निराकार के पार थी, तिन पार के भी पार, अंग उत्कंठा उपजी, मेरे करना ए विचार। ये वाणी कहाँ से आई है? ये वाणी निराकार से परे, अक्षरधाम अक्षरधाम से परे, अक्षरातीत धाम, वहाँ से हमारी ये ब्रह्मवाणी उतर के आई। ये जागृत बुद्ध का ज्ञान है। है ना सुंदर साथ जी? तो धनी जी कह रहे हैं कि इलम दिया हक के अपना। धनी जी ने हम सारे सुंदर साथ को अपना ये ब्रह्म ज्ञान दे दिया है, ये तारतम वाणी दे दी है है ना? और दई असल अकल, और ये तारतम वाणी क्या है? असराफिल की बुद्धि है है ना? जिस बच्चे के अंदर बुद्धि काम ना कर रही हो, जिसका दिमाग तेज ना हो, जो बच्चा पढ़ाई में नालायक हो, उसको इस तारतम वाणी की पाँच चौपाइयाँ रोज पढ़ाएँ। <clears throat> तो पाँच चौपाई पढ़ाने से क्या होगा? उस बच्चे के अंदर भी निज बुद्ध और नूर बुद्ध प्रवेश करेगी। शार्प माइंड हो जाएगा। किससे? इस ब्रह्मवाणी से। लाडले सुंदर साथ जी, क्योंकि ये तारतम वाणी बुद्धि को जागृत करती है, हमारी बुद्धि को तेज करती है है ना? क्योंकि इस तारतम वाणी के अंदर नूर है, प्रकाश है, उजाला है, लाइट है है ना? ऐसी ये ब्रह्मवाणी का खजाना धामधनी ने हम सारी ब्रह्म आत्माओं को दे दिया है।
जितनी ज़्यादा वाणी पढ़ेंगे, उतना ज़्यादा हमारे हृदय में प्रकाश होता जाएगा, है ना? और जैसे जैसे वाणी पढ़ते जाएँगे, शिव जी कहते जब ए सुख अंग में आव ही जब ये तारतम वाणी के सुख हमारे हृदय में आने लगेंगे, तब छूट जाएँ विकार, फिर विकार छोड़ने नहीं पड़ेंगे, अपने आप छूटते चले जाएँगे, है ना सुंदर साथ जी? तो हमें तारतम का पाठ भी करना चाहिए और तारतम वाणी का पाठ भी करना चाहिए, क्योंकि तारतम है ना जो, वो कुंजी है, उसके द्वारा हमें सारी चौपाइयाँ वाणी की खुलती हैं। जितना ज़्यादा हम तारतम का पाठ करेंगे ना लाडले सुंदर साथ जी, हमारे हृदय से ये चौपाइयाँ सारी खुलती चली जाएँगी, है ना? तो लाडले सुंदर साथ जी, ये तारतम वाणी क्या है? ये तारतम वाणी धनी जी की असली अकल, असल अकल मिल जाती है जिसको तारतम वाणी मिल जाती है। दई असल अकल, क्योंकि ये तारतम वाणी क्या देती है? असली अकल देती है है ना? क्योंकि संसार की जो अकल है ना, वो इस चौदह तबक ब्रह्मांड के अंदर ही काम कर सकती है, इससे आगे नहीं जा सकती, है ना? तो लाडले सुंदर साथ जी, धनी कह रही हैं, जोश इशक हक के सब उम्मत करी निर्मल। श्री राजी महाराज का जोश, आवेश और प्रेम आने से सब साथ को तारतम ज्ञान दिया, है ना? और उन्हें निर्मल कर दिया। जब हमारे हृदय के अंदर धनी जी का प्रेम आ जाएगा, धनी जी का आवेश आ जाएगा, तो ये प्रेम और आवेश हमें हृदय से पवित्र कर देते हैं, साफ कर देते हैं। ये तारतम वाणी का काम है, हृदय को पवित्र करना। और जितनी ज़्यादा हम तारतम वाणी पढ़ते हैं ना सुंदर साथ जी, उतना ज़्यादा हमारे अंदर प्रेम पर प्रकट होता है, जोश प्रकट होता है। और एक बात बताऊँ, सबसे ज़्यादा जोश आवेश आता है निजनाम का जाप करने से। हम जितना ज़्यादा निजनाम का जाप करते हैं ना, हमारे हृदय के अंदर जोश और आवेश बढ़ता ही चला जाता है, बढ़ता ही चला जाता है, है ना? क्योंकि तारतम जोत उद्योत है, तिनथे कहा होए, एक सुपन दूजा वतन जीव देखे दोए। तारतम की ज्योति उद्योत हो रही है। कहते ये तारतम क्या कर सकता है? कहते ये तारतम खेल के अंदर बैठे बैठे एक सुपन दूजा वतन जीव देखे दोए, आपका जीव भी दर्शन करने लग जाएगा। स्वपन ब्रह्मांड में बैठे बैठे अखंड परम धाम का दर्शन हमारा जीव भी करने लग जाएगा। इतनी ताकत है किसके अंदर? निज नाम के अंदर। <clears throat> निज नाम का जाप इतना शक्तिशाली है सुंदर साथ जी, क्योंकि तारतम का बल कोई ना जाने, एक जाने मूल स्वरूप, मूल स्वरूप के चित्त की बातें तारतम में कई रूप। तारतम का बल कोई ना जाने। इस तारतम का बल कौन जानते हैं? एक मूल स्वरूप अक्षरातीत धनी जानते हैं कि इस तारतम के अंदर क्या शक्ति है, है ना। और मूल स्वरूप के चित्त की जो बातें हैं ना, वो तारतम प्रकट कर देता है। इतनी शक्ति है, इतनी पावर है। निज नाम रूहे जप कर जोरदार तप, निज नाम रूहे जप कर जोरदार तप, फिर मिल गई, फिर मिल गई, फिर मिल गई प्राण प्यारा, निधाम विच रहन वालिए। तेरा पिया बिना, तेरा धनी बिना होना नहीं गुजारा, निधाम विच रहन वालिए। निज नाम रूहे जप कर जोरदार तप, निज नाम रूहे जप कर जोरदार तप। निज नाम की पूरी छह चौपाइयां पढ़नी है, एक चौपाई नहीं, पूरी छह चौपाइयों का जाप जो आत्मा करती है ना, उसके अंदर प्रेम और आवेश परिपूर्ण हो जाता है। निज नाम रूहे जप कर जोरदार तप, निज नाम रूहे जप कर जोरदार तप, फिर मिल गई, फिर मिल गई प्राण प्यारा, निधाम विच रहन वालिए। तेरा पिया बिना, तेरा धनी बिना होना नहीं गुजारा, निधाम विच रहन वालिए। इस निज नाम दे अंदर रूहो शक्ति बड़ी है भारी, इस निज नाम दे अंदर रूहो शक्ति बड़ी है भारी। प्रेम नाल जेड़ा इसनू ध्यावे, रोग है लगदा भारी। प्रेम नाल जेड़ा इसनू ध्यावे, रोग है लगदा भारी। हाय हाय पिया गावे, फिर हबीब बुलावे। पिया पिया करने लग जाती है, फिर वैद चाहिए आत्मा के लिए, और वैद के द्वारा दवाई भी चाहिए।
हाय हाय पिया गावे फिर हबीब बुलावे, ओ तलैंदाई ओ तलैंदाई नूर दे हुलारे, नी धाम विच रहण वालिए। तेरा पिया बिना, तेरा धनी बिना होना नहीं गुजारा, नी धाम विच रहण वालिए। निज नाम रूहे जप कर जोरदार तप, निज नाम रूहे जप कर जोरदार तप, फिर मिलेगा ही, फिर मिलेगा ही, फिर मिलेगा ही प्राण प्यारा, नी धाम विच रहण वालिए। तेरा पिया बिना, तेरा धनी बिना, तेरा पिया बिना, तेरा धनी बिना होना नहीं गुजारा, नी धाम विच रहण वालिए। निज नाम का जाप जो आत्म करती है ना लाडले सुंदर साथ जी, उस आत्मा के अंदर से सारे फरामोशी के पर्दे हट जाते हैं और धनी करीब हो जाते हैं, धनी नजदीक हो जाते हैं। ये तारतम एक सोडा है, जैसे कहते हैं एक्सल सरफ, एरियल सरफ, है ना, जिससे कपड़ों में डालते हैं तो एकदम साफ हो जाते हैं। धनी ने इसको खार भी बोला है। सोडा उबालते थे ना, उसको खार बोलते थे। तो तारतम की महिमा अपरंपार है लाडले सुंदर साथ जी, और तारतम वाणी का तो कहना ही क्या। तो कहते हैं कि लाडले सुंदर साथ जी, ये धनी जी का जोश, धनी का आवेश कब आएगा? जब हम तारतम का पाठ करेंगे, तारतम वाणी का पाठ करेंगे। जितना ज्यादा पाठ करते जाएंगे ना सुंदर साथ जी, उतना हमारे हृदय एकदम अरश दिल बन जाएगा। हमारे हृदय में आके धनी जी विराजमान हो जाएंगे। <clears throat> इन जड़ थे तब मैं निकसी, जब आकीन दिया आप। लाडले सुंदर साथ जी, श्री इंद्रावती जी की आत्म फरमाती हैं, मैं इस जड़ जैसे संसार से तब मुक्त हो सकी जब आपने मुझे दृढ़ विश्वास दिया। विश्वास करके दौड़े जे तारतम को फल सोई ले। जो विश्वास करके दौड़ेगा ना, ये तारतम उसी को फल देगा सुंदर साथ जी, और पूरा फल देता है तारतम।
सब विश्वास की बात है, बिन विश्वास न कुछ, तोते की मानिंद पड़ा, अमल बिना सब तुच्छ। सारी विश्वास की बात है सुंदर साथ जी। तारतम वाणी पे और तारतम पे जो दृढ़ विश्वास कर लेता है ना, और दृढ़ विश्वास के साथ इस वाणी को जो आत्म पड़ेगी ना, उसकी आत्मा अवश्य जागृत होती है। श्री जी साहिब जी फरमा रहे हैं कि मैं इस जड़ रूपी संसार में से तब निकल सकी जब आपने मुझे दृढ़ विश्वास दिया। क्योंकि ये जो इश्क और ईमान है ना, ये भी धनी की कृपा से मिलता है सुंदर साथ जी। धनी जी के चरणों से प्रेम और धनी के चरणों पर विश्वास, ये एक तोहफा है, ये धनी जी देते हैं तब हमें मिलता है सुंदर साथ जी। ऐसा अडिग विश्वास आकी न छूटे सुहागनी, जो पड़े विघन अनेक। अनेकों विघन जीवन में आ जाए ना लाडले सुंदर साथ जी, तो भी जो ब्रह्म सृष्टि है ना, धाम की आत्म है ना, उसका विश्वास नहीं टूटता। तो धनी जी फरमा रहे हैं कि ये विश्वास भी किसने दिया? इस जड़ रूपी संसार से हम तब निकल सकेंगे जब हमें धनी अपना इश्क और ईमान प्रदान करें, क्योंकि ये धनी का असली खजाना है। ब्रह्म सृष्टि के पास दो ही पंख हैं जिससे उड़ के परम धाम जाना है, एक इश्क और एक ईमान। प्रेम और विश्वास रूपी पंखों से उड़कर, और प्रेम और विश्वास का ही सुखपाल बनना है सुंदर साथ जी। हमारे प्रेम और विश्वास का सुखपाल बनेगा, उसी से उड़कर हम अखंड श्री परम धाम के अंदर पहुंचेंगे। तो लाडले सुंदर साथ जी, श्री इंद्रावती जी की आत्म कहती हैं, मैं ये जड़ रूपी संसार में से तो तब निकल सकी जब धामधनी ने मुझे दृढ़ विश्वास दिया। इन जड़ थे तब मैं निकसी, जब आकीन दिया आप। सक्के सारी भान के तुम सायब किया मिलाप। और दृढ़ विश्वास हो जाता है ना जब, तो किसी प्रकार की शंका ही नहीं रहती। <clears throat> अब हम जिसके साथ प्यार करते हैं उसी पे विश्वास करते हैं ना, और जिस पे हम विश्वास करते हैं उसी से प्यार करते हैं ना। प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, जिससे हम प्रेम करते हैं और जिसके ऊपर हम विश्वास करते हैं, उसके प्रति हमारे दिल में कभी कोई शंका नहीं पैदा होती, शक तो अंदर आ ही नहीं सकता, है ना सुंदर साथ जी।
<clears throat> क्योंकि धनी जी कहते हैं कि सक्के सारी भान के तुम साहेब किया मिलाप, सारी शंकाओं का समाधान करके ए साहेब, ए धनी, आपने ही हमसे मिलाप किया। ए मैं काटी तुम इन विद, इन मैं में ना आवे सक। आपने अपनी मैं देकर और मेरी भौतिक मैं को <coughs> दे के अहंकार को समाप्त कर दिया ए धनी जी। क्योंकि धनी की मैं आई तो दुनिया की मैं खत्म हो गई। अब हमारे सारे सुंदर साथ के साथ जितने लाइव है ना, इन सब के साथ आप बात करके देखिए, मुझे इतना आनंद आता है जब सुंदर साथ मुझसे फोन पे बात करती है ना, मेरी आत्मा गदगद हो जाती है। सुंदर साथ के मुख से एक ही बात निकलती है कि जैसे धनी की मर्जी, मौज है धनी की, जैसे वो चाहे वैसे वो करें, है ना, उनके हुक्म के बिना पत्ता भी नहीं हिलता, हमारी मैं थोड़ी कुछ कर सकती है, ये तो सब धनी जी कर रहे हैं, है ना। तो सुंदर साथ जी, ये अंदर से मैं निकल गई, अब कौन सी मैं आ गई? तो श्री साहब जी कह रहे हैं, श्री इंद्रावती जी कहती हैं, ए मैं काटी तुम इन विद, इन मैं में ना आवे शक। कहते आपने झूठी भौतिक देही की मैं को तो निकाल दिया, पर आपकी मैं में किसी प्रकार की कोई शंका ही नहीं है। अब आपकी मैं से कोई गुनाह ही नहीं लगेगा, आपकी मैं से अहंकार ही नहीं आएगा, आपकी मैं तो हमारे अंदर प्रेम बढ़ाएगी, प्यार बढ़ाएगी, है ना। और अपनी मैं तो क्या करती है, अपनी मैं तो लड़ाइयां करवाती है, झगड़े कराती है, है ना। तो श्री इंद्रावती जी कहती हैं, यो काडी खुद ही साथ की, हक्के किए आप माफक। सब सुंदर साथ को समझाकर उनके अहम भाव को धामधनी जी आपने दूर किया है और आपने अपने अनुसार बना लिया है, अपने अनुरूप बना लिया है। बोलिए श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। लाडले सुंदर साथ जी, हमारा समय हो चुका है। सभी सुंदर साथ को आज की वाणी चर्चा का सार बताना है, ठीक है। हमारे नरेंद्र जी और संतोष जी गुड़गांव, उन्होंने चर्चा का सार बताया तो फेसबुक पे डाल दिया। आपने सारा दिन आज फेसबुक पे उनके भाव को पढ़ा, है ना। ऐसे ही आप लिख लिख के अपने भाव रखो तो आप सभी की वाणी चर्चा को फेसबुक पे डालेंगे ताकि सुंदर साथ को और लाभ मिल सके कि आप कैसे सुंदर उत्तर देते हो। चर्चा का सारांश, सार लिखना है आपको, ठीक है सुंदर साथ जी। आइए हम चौपाई दोहराते हैं और कल के हमारे आज की हमारी जो कल हमने चौपाई और चर्चा का सार पूछा था ना तो आज की हमारी धाम सखी है हमारी शेफाली जी जयपुर। हमारी शेफाली जी जयपुर ने इतने विस्तार से वर्णन किया है। मैं बार बार शेफाली जी को कह रही हूँ, शेफाली जी, आप वाणी चर्चा करनी शुरू कर दो। सतगुरु महाराज श्री ज्वारदास जी की कृपा आप पर अपरंपार बरस रही है। छोटे छोटे बच्चों को सुनाना शुरू करो, जागनी का काम करना शुरू करो। हमारी शेफाली पर धनी जी की बहुत बड़ी कृपा है। तो हमारी शेफाली जी को धामधनी की तरफ़ से, सतगुरु महाराज जी की तरफ़ से, समस्त सुंदर साथ की तरफ़ से बहुत बहुत बधाई हो। आप सभी सुंदर साथ भी उनको बधाई देना। बोलो श्री प्राणनाथ प्यारे की जय। और इस वाणी चर्चा को निरंतर शेयर करने की सेवा करते रहना। प्रणाम जी। कल फिर मिलते हैं राइट साढ़े नौ बजे। तब तक के लिए आज्ञा दीजिए।